नमस्कार, आप देख रहे हैं Ritam और मैं हूं आपके साथ चेतना मनकोटिया। प्रधानमंत्री narendra modi ने असम में पूर्वोत्तर की पहली Vande Bharat express train को वर्चुअली हरी झंडी दिखाई है। उत्तर पूर्व की ये पहली वंदे भारत पश्चिम बंगाल में न्यू जलपाईगुड़ी स्टेशन और असम में गुवाहाटी के बीच चलेगी। इस मौके पर प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा कि आज असम सहित पूरे उत्तर पूर्व की रेल कनेक्टिविटी के लिए एक बड़ा दिन है। ये Vande Bharat express यहाँ रहने वाले लोगों के जीवन को आसान बनाएगी और इससे राज्य के पर्यटन क्षेत्र को भी बढ़ावा मिलेगा। pm modi ने कहा कि दो हज़ार चौदह के दशक से पहले अलग-अलग सेक्टरों में घोटाले करने के रिकॉर्ड बनते थे। इन घोटालों से सबसे ज्यादा नुकसान गरीबों और विकास में पिछड़े क्षेत्रों को हुआ। हमारी सरकार ने गरीबों के कल्याण को प्राथमिकता दी है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र यानी कि इसरो ने खास नेविगेशन सैटेलाइट को लॉन्च कर दिया है। इसरो ने आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से भूस्थिर उपग्रह प्रक्षेपण यान के जरिए एक नौवहन उपग्रह को लॉन्च किया है। इसरो का कहना है कि G S L V F twelve ने नेविगेशन उपग्रह N V S zero one को सफलतापूर्वक इच्छित कक्षा में स्थापित कर दिया है। साथ ही बताया कि ये उपग्रह भारत और मुख्य भूमि के आसपास लगभग एक हज़ार पाँच सौ किलोमीटर के क्षेत्र में तत्कालिक स्थिति और समय संबंधी सेवाएं प्रदान करेगा। दिल्ली के जंतर मंतर पर पिछले काफी दिनों से धरने पर बैठे पहलवानों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की गई। दिल्ली पुलिस ने पहलवानों के खिलाफ एफ I R दर्ज कर ली है। दिल्ली पुलिस की पी आर ओ सुमन नलवा ने बताया कि पहलवानों पर ड्यूटी पर तैनात सुरक्षाकर्मियों के साथ हाथापाई करने, उनके काम में बाधा डालने और दंगा करने का आरोप लगाया गया है। दिल्ली पुलिस ने बजरंग पुनिया, साक्षी मलिक और विनेश फोगाट के खिलाफ एफ I R दर्ज की है। दिल्ली की आबकारी नीति घोटाले की जांच में ई डी ने खुलासा किया है कि पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कथित तौर पर अलग-अलग तरीकों से छह सौ बाईस दशमलव छह सात करोड़ रुपए अर्जित किए थे। इसके साथ ही ई डी का आरोप है कि मनीष सिसोदिया ने आबकारी नीति घोटाले के सिलसिले में चौदह मोबाइल फोन में तैंतालीस सिम कार्ड का इस्तेमाल किया था। ये भी आरोप लगाया गया है कि सिसोदिया ने जांच में बाधा डालने और सबूत मिटाने के लिए फोन नष्ट कर दिए। तमिलनाडु में डी एम के के दो पार्षद समेत दस लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इन लोगों पर आयकर अधिकारियों को ड्यूटी करने से रोकने का आरोप लगा था। बता दें कि छब्बीस मई को जब I T अधिकारियों ने मंत्री सेंथिल बालाजी से जुड़े परिसरों की तलाशी लेने की कोशिश की तो उनके समर्थकों ने कथित तौर पर हमला किया और उन्हें छापेमारी करने से रोक दिया था, जिसे लेकर आज करूर पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि अब तक हमने दस लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें डी एम के के दो पार्षद शामिल हैं, उन्हें भी रिमांड पर लिया गया है।
उत्तराखंड में देवभूमि जन सेवा केंद्र पिछले एक वर्ष में डिजिटल भुगतान का बड़ा माध्यम बनकर उभरे हैं। इन केंद्रों के माध्यम से एक वर्ष में छह सौ दो करोड़ रुपए का लेन देन हुआ है, जो कि अब तक का सबसे उच्च भुगतान है। सूचना प्रौद्योगिकी विभाग की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में बाईस हज़ार दो सौ चौवालीस जनसेवा केंद्र पंजीकृत हैं, जिनमें से बारह हज़ार दो सौ तेरह सक्रिय हैं। ग्राम पंचायतों में नौ हज़ार तैंतीस सक्रिय जनसेवा केंद्र स्थापित हैं। वित्तीय वर्ष में इन सी एस सी से छप्पन लाख उनतीस हजार ट्रांजैक्शन हुए हैं, जिनसे छह सौ दो करोड़ रुपए का लेन देन हुआ है। प्रधानमंत्री narendra modi के नेतृत्व में एन डी ए सरकार के नौ वर्ष पूरे हो रहे हैं, जिसे लेकर आज नई दिल्ली में बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें यूपी के सी एम योगी आदित्यनाथ ने मोदी सरकार की उपलब्धियां बताते हुए कहा कि हम वैश्विक स्तर पर मजबूत हुए हैं। योगी ने अपने बयान में कहा कि आज भारत को कोई टेढ़ी नजर से नहीं देख सकता। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहा कि भारत ने हमेशा अपने पड़ोसी देशों के साथ अच्छे संबंध बनाए रखने की कोशिश की है, लेकिन जो हमारे देश के खिलाफ काम कर रहा है उसे आज भारत उसी भाषा में जवाब दे रहा है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि मोदी सरकार में भारतीय सीमाएं अब सुरक्षित हैं। देश में अब जल्द ही डिजिटल जनगणना होने वाली है। दरअसल लोकसभा चुनाव अगले वर्ष मार्च अप्रैल में होने हैं। जनगणना जब भी होगी तो उसमें smartphone, internet, laptop, computer, car, दोपहिया वाहन और मुख्य रूप से उपभोग किए जाने वाले अनाज जैसे लगभग इकतीस प्रश्न पूछे जाएंगे। बता दें कि ये पहली डिजिटल जनगणना होगी जिसमें नागरिकों को स्वगणना का अवसर मिलेगा। जो नागरिक सरकारी कर्मचारी के बजाय खुद जनगणना फॉर्म भरना चाहते हैं, उनके लिए एन पी आर अनिवार्य है। इसके लिए स्वगणना पोर्टल डिजाइन किया गया है, जिसे लॉन्च किया जाना है। चीन पर निर्भरता कम करने के लिए बने गुट को बड़ी सफलता मिली है। इस गुट में America, Bharat, Australia, Japan, Indonesia और मलेशिया समेत चौदह देश शामिल हैं। इन चौदह देशों ने इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक पार्टनरशिप यानी कि I P E F के तहत सप्लाई चेन एग्रीमेंट में महत्वपूर्ण निष्कर्ष पर पहुंचने की घोषणा की है। इस एग्रीमेंट का उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि I P E F के देश कच्चे माल की कमी जैसे स्थितियों से निपटने में एक दूसरे का सहयोग करें, जिससे कोविड और अनावश्यक व्यापार प्रतिबंधों जैसी स्थिति में कम से कम नुकसान हो। संगम नगरी जल्द ही भोपाल व गोरखपुर से वंदे भारत के जरिए जुड़ जाएगी, जबकि दिल्ली के लिए एक और वंदे भारत मिलेगी। इन तीनों वंदे भारत को चलाने के लिए प्रस्ताव तैयार हो गया है। इसमें लखनऊ होकर गोरखपुर के लिए चलने वाली वंदे भारत की समय सारिणी भी तैयार की गई है। बता दें कि जून में होने वाली Indian railway time table conference की बैठक में रेलवे द्वारा इन तीनों ट्रेनों का प्रस्ताव रखा जाएगा। बैठक में इन पर मुहर लगते ही संगम नगरी से चार वंदे भारत का जुड़ाव होगा।
भारत में यू पी आई काफी तेजी से बढ़ रहा है। इसका परिणाम होगा कि दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक देश में यू पी आई से होने वाले लेन देन की संख्या एक अरब प्रतिदिन तक पहुंच जाएगी, जो कि देश के रिटेल डिजिटल पेमेंट का नब्बे प्रतिशत होगा। Price water house Coopers India की ओर से जारी रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में रिटेल सेगमेंट में होने वाले कुल लेन देन में इसकी हिस्सेदारी पचहत्तर प्रतिशत रही है, जो कि आगे बढ़ने की प्रबल संभावना है। रिपोर्ट में बताया गया है कि भारतीय डिजिटल पेमेंट मार्केट पचास प्रतिशत की सी ए जी आर से बढ़ सकता है और दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक लेन देन का आंकड़ा चार सौ ग्यारह अरब को छू सकता है, जो कि वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में एक सौ तीन अरब पर है। I P L cricket में रविवार रात अहमदाबाद में लगातार बारिश होने से चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच फाइनल मुकाबला नहीं हो पाया। ये मैच आज अहमदाबाद के narendra modi स्टेडियम में फिर खेला जाएगा। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में चेन्नई की टीम अगर फाइनल मैच जीतती है तो ये उसका पांचवां I P L खिताब होगा। दूसरी तरफ हार्दिक पांड्या की कप्तानी में गुजरात टाइटंस अपना खिताब बचाए रखने के लिए मुकाबला करेगी। हॉकी में मौजूदा चैंपियन भारत ने ओमान के सलालाह में पुरुषों के जूनियर एशिया कप दो हज़ार तेईस में अपने अंतिम पूल ए मैच में थाईलैंड को सत्रह शून्य के बड़े अंतर से हराया। इस जीत के साथ ही भारतीय टीम ने पुरुषों की जूनियर एशिया कप दो हज़ार तेईस के सेमीफाइनल में प्रवेश कर लिया है। चार मैचों में दस अंकों के साथ भारत की टीम पूल ए तालिका में शीर्ष पर बनी हुई है। Adah Sharma starrer film the Kerala story जमकर कमाई कर रही है। सुदीप्तो सेन के निर्देशन में बनी ये फिल्म तीन सौ करोड़ के क्लब में शामिल होने जा रही है। इस वीकेंड पर the Kerala story एक बार फिर अपनी पकड़ बनाने में सफल रही। इस फिल्म ने रविवार को india में सिंगल डे पर चार दशमलव चार चार करोड़ का हिंदी में कलेक्शन किया और एक लाख का तेलुगु में बिजनेस किया। india में फिल्म की नेट कमाई अब तक दो सौ चौबीस दशमलव छह छह करोड़ हो चुकी है, जबकि दुनिया भर में इस फिल्म ने दो सौ तिहत्तर करोड़ का बिजनेस अब तक कर लिया है।